आधी रात को एक बार फिर से Pooja Bhatt ने क्यों दिखाया है fukrainsaan को नीचा? आखिर ऐसा क्या हुआ है कि टूट गए हैं Fukra? आखिर ऐसा क्या हुआ कि अभिषेक बार-बार पूजा के पास जा तो रहा है, लेकिन जिस तरीके से Pooja Bhatt उन्हें ट्रीट करती नजर आ रही है, ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है fukrainsaan को। क्या हुआ है ऐसा, हम आपको बताएंगे TV Tamasha पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जानते ही हैं कि कल टास्क के दौरान अभिषेक ने Pooja Bhatt से बात करने की कोशिश की। उसने बताया कि कैसे वो Pooja Bhatt की रिस्पेक्ट करता है, लेकिन इसके बाद Pooja Bhatt ने जो जवाब दिया, उन्होंने अपने जवाब में ये बात साबित करने की कोशिश की कि fukrainsaan जो है वो गलत है। लेकिन यहाँ Fukra जो है इसके बावजूद Pooja Bhatt के साथ अच्छे से बात कर रहा है। कल रात को डिनर टेबल पर जब ये लोग सभी बैठे हुए थे, उस दौरान Pooja Bhatt वहाँ आती हैं और Fukra कहता है कि दिन में आपने ब्लैक पहना था और अब रात को पिंक पहना हुआ है, आप पर पिंक बहुत जचता है। इस पर Pooja Bhatt कहती हैं कि मेरी उम्र की औरतों को लेकर इस तरीके के कमेंट पास नहीं करते, मेरा जो मन आएगा मैं करूंगी। तो अब यहाँ पर Fukra वाकई में सर पीट लेता है कि Pooja Bhatt के मुंह लगना ही बेकार है। उसने ये बिल्कुल नहीं सोचा था कि एक कॉम्प्लीमेंट देना भी Pooja Bhatt को इतना भारी पड़ जाएगा। तो आपको क्या लगता है कि अब Pooja Bhatt जानबूझकर कोई ना कोई मौके ढूंढ रही हैं इस बात के कि वो किसी ना किसी तरीके से नीचा दिखा दे Fukra को? आप इस बारे में क्या कहेंगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए।